जय जैन दोस्तों, पौष्टिक आहार बाकी सब बेकार। Maa Ki JainRasoi में आपको मिलेंगे स्वादिष्ट और सात्विक व्यंजन अपार। तो कैसे हैं आप लोग? Maa Ki JainRasoi में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Tiramisu की रेसिपी। दोस्तों, Tiramisu एक इटालियन डेजर्ट है जिसको हम अलग-अलग वेरिएशंस में बना सकते हैं और इसलिए दोस्तों मैंने Tiramisu एक ट्रे में और एक ग्लास में बनाया है। तो आइए दोस्तों देखते हैं हमें इसके लिए क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। दोस्तों, वैसे तो Tiramisu एक लेडी फिंगर जो कि एक टाइप का बिस्किट है उससे बनती है, लेकिन आज हम इन्हें छः से सात रस्क से ही बनाएंगे। और इसके लिए हमें चाहिए Whipped Cream, दो कप पानी, chocolate, Chocolate Sauce और कैरेमल बॉल्स, जो कि मैंने कैरेमल से ही बनाई है। बस इसको जब वो थोड़ी सी गर्म होती है उसको बॉल्स का आकार दे दिया है और हमारी कैरेमल बॉल्स रेडी हैं। Chocolate पाउडर और वन स्पून Coffee Powder. दोस्तों, इन सब इंग्रेडिएंट्स के लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप उनको ज़रूर चेक कर लीजिएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं हमें इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले दोस्तों मैंने दो कप पानी में एक चम्मच Coffee Powder डाला है और उसको मैं अच्छे से उबाल लूँगी। दोस्तों, हमें इसकी ब्लैक कॉफ़ी बनानी है जो कि हमने आपको पहले भी बनाकर दिखाई थी। हमें इसमें कोई चीनी, शक्कर या दूध नहीं डालना है और हमें तब तक वेट करना है जब तक इसमें दो से तीन उबाल नहीं आ जाते। दोस्तों, मैंने पिछली वीडियो में आपको ब्लैक कॉफ़ी की रेसिपी अच्छे से एक्सप्लेन करी थी, तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक कर कर उसको ज़रूर देख लीजिएगा। दोस्तों, दो से तीन उबाल आ गए हैं, अब हम इसको अच्छे से छान लेंगे और फिर दोस्तों छानने के बाद हम इसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे और फिर इसके अंदर हम अपने रस्क थोड़े से डिप करेंगे। दोस्तों, ये ध्यान रहे कि जब हम इनमें रस्क डिप करेंगे तो हमें इसको अच्छे से सोक करना है। हाँ, हमें इनको ज़्यादा सोक नहीं करना है जिससे कि ये रस्क टूट जाए, लेकिन इतना सोक करना है जिससे कि इनके अंदर कॉफ़ी का टेस्ट चला जाए। इसके बाद दोस्तों हम इसको ट्रे में रखकर Whipped Cream ऐड कर लेंगे। दोस्तों, हमने पिछली वीडियो में क्रीम की रेसिपी आपके साथ शेयर करी थी। इस बार दोस्तों हमने वैसे ही क्रीम बनाई है, बस उसको व्हिप कर दिया है। अगर दोस्तों आपने वो वीडियो अब तक नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक कर कर देख लीजिएगा। इसके बाद दोस्तों मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा Chocolate पाउडर स्प्रिंकल कर दिया है और इसके बाद दोस्तों मैं इसके ऊपर थोड़ी सी Chocolate Sauce डाल दूंगी। दोस्तों, आप चाहे तो इन सबको स्किप भी कर सकते हैं, वरना अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कोई और इंग्रेडिएंट जैसे कि dry fruits या कुछ भी और जो आपको पसंद हो आप वो भी इस पर ऐड कर सकते हैं। दोस्तों, इसके बाद मैं इसके ऊपर एक और लेयर कॉफ़ी रस की लगाऊंगी।
दोस्तों, आप चाहे तो पिछली बार की लेयर्स रिपीट भी कर सकते हैं, पर दोस्तों, मैं उनको रिपीट नहीं करूँगी। सबसे पहले दोस्तों, मैं व्हिप्ड क्रीम को हाफ पोर्शन पर स्प्रेड कर लूँगी। और दोस्तों, हाफ पोर्शन के लिए मैं बची हुई व्हिप्ड क्रीम में चॉकलेट पाउडर मिक्स कर दूँगी और उसको चॉकलेट फ्लेवर व्हिप्ड क्रीम बना लूँगी और उसको हाफ पोर्शन पर स्प्रेड कर दूँगी, जिससे कि दोस्तों हमारे पास डबल फ्लेवर्ड Tiramisu आ जाए। ये देखिए दोस्तों, मैंने अच्छे से इसके ऊपर क्रीम स्प्रेड कर दी है और हमारे पास डबल फ्लेवर Tiramisu रेडी है। इसके बाद दोस्तों, मैं गार्निशिंग के लिए इसके ऊपर थोड़ी सी चॉकलेट गार्निश करूँगी। ये देखिए दोस्तों, मैंने चॉकलेट अच्छे से गार्निश कर दी है। अब मैं इसके ऊपर थोड़ी सी कैरेमल बॉल्स ऐड करूँगी टॉपिंग्स के लिए। दोस्तों, जैसे कि मैंने पहले कहा था, आप अगर कैरेमल बॉल्स यूज़ नहीं करना चाहते तो आप कुछ और भी यूज़ कर सकते हैं। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है। मैं बस इस Tiramisu को और ज़्यादा कस्टमाइज़ करना चाहती हूँ अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग, क्योंकि I am a chocolate lover और इसलिए दोस्तों मैंने इसके ऊपर एक और बार चॉकलेट गार्निश कर दी है। अब दोस्तों हम इसको आधे घंटे के लिए फ्रीज होने के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। मीन वाइल दोस्तों मैंने एक और Tiramisu बना लिया है एक ग्लास में और इसमें मैंने एक ये बार ऐड कर दिया है। दोस्तों अगर आपको इस बार की रेसिपी चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। दोस्तों ये देखिए, फ्रीज होने के बाद दोस्तों हमारी जो लेयर्स है वो कुछ ऐसी दिखेंगी। ये देखिए कितने अच्छे अच्छे कलर्स आ रहे हैं हमारी लेयर्स में दोस्तों। और दोस्तों अब देखिए मैं इसको कट कर कर दिखाऊंगी। ये देखिए दोस्तों कितनी आसानी से ये कट हो रहा है और ये कितना सॉफ्ट बना है। ये देखिए दोस्तों कितनी अच्छी इसकी लेयर्स अंदर से हैं। तो ये लीजिए दोस्तों, तैयार है आपके यमी यमी Tiramisu की रेसिपी। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई है तो हमारी रेसिपी को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और हाँ दोस्तों, साइड में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें। और हाँ दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। और दोस्तों आप हमेशा हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर पढ़ें, क्योंकि हम उसमें हमेशा कुछ ना कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स ज़रूर आपके साथ शेयर करते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय जिनेंद्र।